Hello and welcome to hope Tushant Yadav. I hope you are in best of your health and spirit. आज हम समझेंगे international relation का एक खूबसूरत सा टर्म BALANCE OF POWER। तो BALANCE OF POWER क्या होता है ये हम समझेंगे, इसको एंजॉय कीजिए आप और BALANCE OF POWER को समझने की कोशिश हम करते हैं। थ्योरेटिकली BALANCE OF POWER होता क्या है? मैं मान लेता हूं कि ये वर्ल्ड एक सिस्टम है, this is world for me. मान लो, मानने में क्या जाता है, पहले भी बचपन में आपने माना है एक्स बराबर ये <laughs> तो आज भी मान लो कि ये पूरा वर्ल्ड है और इस वर्ल्ड सिस्टम में तीन कंट्रीज हैं, सिर्फ three countries are there, A B and C. तीन कंट्रीज हैं and they have equal power. अब इन तीनों के पास अगर बराबर की पावर है, बराबर की शक्ति है, तो they are in the equilibrium. तो इनके पास बराबर की शक्ति है तो ये किसमें है, इक्विलिब्रियम में है। तो वर्ल्ड एक सिस्टम है, उस सिस्टम के अंदर तीन कंट्रीज हैं and these three countries are in equilibrium because they have equal power. यहां तक आप समझ गए। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि इस इक्विलिब्रियम को मुझे डिस्टर्ब करना है, यानी इस इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करना है ना, तो किसी ना किसी की पावर को बढ़ाना पड़ेगा। लेट्स से यहां पर अगर ए अपनी पावर बढ़ा ले, ए अपनी पावर बढ़ा ले, तो जो पहले इक्विलिब्रियम में था ये डिस्टर्ब हो जाएगा, क्योंकि अब इन अनइक्वल पावर्स हो जाएंगी, तो बी एंड सी अब कमजोर हो जाएंगे इन कंपैरिजन टू ए। अब सवाल उठता है कि ए तो पावर बढ़ा ले, पर ए पावर कैसे बढ़ा सकता है? कोई भी कंट्री जो वर्ल्ड में है वो पावर किस तरह से बढ़ा सकती है, ये हम समझने की कोशिश करते हैं। और ये हमने पहले भी एक बार समझा है। अगर ए अपनी पावर बढ़ाना चाहता है, कोई भी कंट्री इस वर्ल्ड में ये पावर बढ़ाना चाहती है, जो मैं फॉर्मूले आज आपको बताने वाला हूं, ये फॉर्मूले पूरे international relation में, सिक्योरिटी इश्यूज में, वर्ल्ड हिस्ट्री में आप अप्लाई कर सकते हो, पूरी इंडियन हिस्ट्री में अप्लाई कर सकते हो। ये सारे फॉर्मूले वहां पर एप्लीकेबल हैं, they hold valid, they hold true. तो ये फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ये जनरल फॉर्मूले हैं, आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और समझ गए एक बार तो आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो। समझो इस चीज को। अगर ए अपनी पावर बढ़ाने चाहे तो वो कैसे बढ़ा सकता है? सबसे पहले ए की जो पॉलिटी है उसको स्टेबल होना चाहिए। पॉलिटी का मतलब है अगर वो डेमोक्रेटिक है, कम्युनिस्ट है, जो भी है, ऐसा ना होना चाहिए कि गवर्नमेंट आई गवर्नमेंट गई गवर्नमेंट आई गवर्नमेंट गई गवर्नमेंट, ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टेबल पॉलिटी होना चाहिए। अगर पांच साल की गवर्नमेंट है तो पांच साल तक वो गवर्नमेंट रहे, ऐसा नहीं तेरह दिन में गवर्नमेंट खत्म हो गई। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। जब पॉलिटी स्टेबल होती है तब इकोनॉमी स्ट्रांग होती है। क्यों? मेरा फॉर्मूला है polity is a guardian of economy, P is equal to E. पहला फॉर्मूला देखिए यहां पर, P is equal to E, polity is guardian of economy. अगर पॉलिटी स्ट्रांग है तो पॉलिटी स्टेबल है तो इकोनॉमी स्ट्रांग होगी। आप अगर यूएसए को देखें पॉलिटी स्ट्रांग है, चाइना को देखिए पॉलिटी स्ट्रांग है, भले वो चाइना कम्युनिस्ट है और यूएसए डेमोक्रेटिक है, पर पॉलिटी तो स्टेबल है ना। अगर पॉलिटी स्टेबल है तो चाइना की इकोनॉमी देखिए और यूएसए की इकोनॉमी देखिए, इकोनॉमी स्ट्रांग है। अफगानिस्तान में पॉलिटी हिली हुई है, अफगानिस्तान के हाल देखिए, यमन के हाल देखिए, आप सीरिया के हाल देखिए, पॉलिटी नहीं है, पॉलिटी स्टेबल नहीं है, तो इकोनॉमी भी स्ट्रांग नहीं है।
They are the weak countries, destroyed companies, countries. तो पहला फॉर्मूला है as polity is guardian of economy. तो जिस कंट्री की पॉलिटी स्टेबल होगी उस कंट्री का इकोनॉमी स्ट्रांग होगी। अब इस चीज को समझो, अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है, आपके पास पैसे हैं, तो आप बंगला बना सकते हो, गाड़ी बना सक-, गाड़ी खरीद सकते हो, घर बना सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो जिसकी इकोनॉमी स्ट्रांग है वो अपना अंपायर बना सकता है, पूरा साम्राज्य बना सकता है। तो economy is equal to empowerment, economy is equal to empire. तो इकोनॉमी अगर अच्छी है तो आप इंपावर्ड हैं, आपके पास शक्ति है, आपके पास पावर है। मुकेश अंबानी साहब के पास पावर है, इलेक्शन में फंडिंग देते हैं, सारे प्रोजेक्ट उन्हें मिल जाते हैं। Economy is equal to empowerment. तो अगर आपकी इकोनॉमी अच्छी है तो आप इंपावर्ड है। यूएसए की इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है, चाइना की इकोनॉमी स्ट्रांग है, यूएसए की इक्कीस ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, चाइना की तेरह चौदह ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, हमारी तीन डॉलर की इकोनॉमी है, थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है। उनकी इकोनॉमी का साइज इतना बड़ा है, इकोनॉमिकली वो स्ट्रांग है। तो अगर पॉलिटी स्टेबल है तो इकोनॉमी स्ट्रांग होगी, इकोनॉमी स्ट्रांग होगी तो उनका प्रभुत्व पूरे वर्ल्ड में देखा जाएगा। तो चाइना का आप देखिए, राइजिंग ग्लोबल पावर दिख रहा है चाइना। यूएसए ग्लोबल पावर है। एक समय यूएसए की आइडेंटिटी भी नहीं थी, उसको कोई जानता भी नहीं था। फिर अमेरिकन रेवोल्यूशन आता है 1789 में, 1783 में, सॉरी 1789 is a French revolution. फिर अमेरिका बना, अमेरिका ने सिविल वॉर के थ्रू होते हुए फिर अपने आप को स्ट्रांग किया, स्टेबल रहा, आइसोलेशन में रहा, आइसोलेशन में 100 साल तक आइसोलेशन में रहा यूएसए। जब आइसोलेशन में रहा, एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस नहीं था, तो उसको क्या मिला? उसको टाइम मिला। टाइम मिला तो उसने क्या किया? अपनी पॉलिटी को स्टेबल करके इकोनॉमी को स्ट्रांग किया। कैसे? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या? कैपिटलिज्म को लाया और अपनी इकोनॉमी को स्ट्रांग किया। लेकिन यहां पर एक फॉर्मूला काम करता है, नेक्स्ट फॉर्मूला जो है, अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है तो उस इकोनॉमी को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ लोग होने चाहिए, बॉडीगार्ड होने चाहिए आपके पास। कैसे? जैसे ये मेरा घर है और मेरे घर में 3 बीएमडब्ल्यू, 2 ऑडी, खूब ढेर सारा डॉलर और खूब ढेर सारा पैसा है मेरे पास। अब ये मेरा घर है, लेकिन ये मेरा घर जो है वो स्लम एरिया से जो है वो कवर्ड है, चारों तरफ से स्लम एरिया है। उस स्लम एरिया के बीच में मेरा महल खड़ा है। जिस दिन मेरे बॉडीगार्ड्स, जिस दिन मेरी वीकनेस, जिस दिन मेरी, मैं वीक हो जाऊंगा अपने घर में, मेरी अथॉरिटी मेरे घर में वीक हो जाएगी, उस दिन क्या होगा, ये स्लम वाले जितने भी लोग हैं सब जंप करके मेरे घर के अंदर घुस जाएंगे और मेरे से मेरी बीएमडब्ल्यू, ऑडी, पैसा सब कुछ छीनकर भाग जाएंगे। यानी मुझे अपनी इकोनॉमी को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा।
नहीं तो स्लम एरिया वाले घुसकर मेरी सारी इकोनॉमी लेकर चले जाएंगे। और ऐसा हुआ, आप इंडिया में देखिए, जब मौर्यन एम्पायर था तो मौर्यन का सेंट्रलाइज्ड रूल था, इतना बड़ा साम्राज्य था, अशोक द ग्रेट। लेकिन जैसे मौर्यन एम्पायर के बाद पोस्ट मौर्यन एम्पायर आता है, मौर्यन की जो अथॉरिटी होती है वो वीक हो जाती है। जब पोस्ट मौर्यन एम्पायर आता है तब क्या होता है? तब होता है फॉरेन इन्वेजन। फॉरेन इन्वेजन तब क्यों होता है? तब क्यों ग्रीक, शक, पार्थियन, कुषाण इन सब ने हमला किया हम पर? क्योंकि इंडिया सोने की चिड़िया थी और चिड़िया के पास प्रोटेक्टर नहीं था, एक सेंट्रलाइज्ड रूल नहीं था, एक स्ट्रांग रूलर नहीं था। तो ग्रीक, शक, पार्थियन, कुषाण ये स्लम एरिया वाले लोग अफगानिस्तान से आकर हम पर अटैक किए। तो जब भी आपकी अथॉरिटी अपने कंट्री में, जब भी आपकी अथॉरिटी आपकी इकोनॉमी में, आपकी होम में वीक होगी, तो बाहर वाले आकर आपका पैसा छीन कर ले जाएंगे। तो बाहर वाले अगर आप पैसा ना छीन पाए तो आपको एक चीज करनी पड़ेगी, अपनी मिलिट्री रखनी पड़ेगी, अपने बॉडीगार्ड आपको अपने पास रखने पड़ेंगे। Because formula is prosperity can not survive with weakness. ये फॉर्मूला याद रखिएगा, prosperity can not survive with weakness. आप बहुत प्रॉस्परस हैं, आपके पास पैसा है, पर आप वीक हैं तो आपसे पैसा छीन लिया जाएगा। ब्रिटिशर्स आए, हम सोने की चिड़िया थे, ब्रिटिश वाले आए, हमारी सोने की चिड़िया को उन्होंने देखा और देखा कि हम आपस में लड़ रहे हैं सब। हमारी जो मुगल्स की जो अथॉरिटी थी वो वीक हो चुकी थी। 1707 डेथ ऑफ औरंगजेब, उसके बाद जो लेटर मुगल्स थे सब वीक थे। एंड 1739 में तो पता ही चल गया बैटल ऑफ करनाल से कि हमारी जो मुगल अथॉरिटी है वो बहुत वीक है। अब क्या हुआ, नादिर शाह ने हमला किया था 1739 में, आपको पता होगा ना बैटल ऑफ करनाल, तो पता चल गया इंग्लिश को, ब्रिटिशर्स को यह बात पता चल गई कि हमारी कंट्री में मुगल्स की अथॉरिटी वीक होने लगी है। तब 1757 battle of Plassey, 1765 battle of Buxar. Why? Because our authority in India weaked, वो वीक हो गई है, वीकेंड। जब हमारी अथॉरिटी इंडिया में वीक हो गई, मुगल्स की अथॉरिटी, तो बाहर वाले जो फॉरेन प्लेयर्स थे उन्होंने इन्वेड करना शुरू किया। तब ब्रिटिशर्स ने इन्वेड किया और सबसे पहले हमारी पॉलिटी छीनी। कोलोनाइजेशन में क्या होता है, आपकी पॉलिटिकल सिस्टम और इकोनॉमिक सिस्टम को छीन लेता है। तो पॉलिटी क्यों छीनी? क्योंकि पॉलिटी अगर उनके हाथ में रहेगी तो वो एक्सप्लॉयटेशन ज्यादा कर पाएंगे, इकोनॉमी अपने हाथ में ज्यादा ले जाएंगे। और ऐसा यूं क्यों हुआ? क्योंकि prosperity can not survive with weakness. हम वीक पड़ गए तो वो छीनने आ गए और फिर हम उन्हें गाली देते हैं कि उन्होंने गलत किया। अरे आप वीक थे, आप आपस में बढ़ा भिड़ा दिया आपको, आप अगर एक शक एकजुट हो जाते तो ऐसा होता ही नहीं।
इसलिए कहता हूं prosperity can not survive with weakness. यहां पर रेफरेंस ये था कि अगर ए को अपनी पावर बढ़ानी है तो उसको पॉलिटिकली स्टेबल होना पड़ेगा, उसके बाद इकोनॉमी स्ट्रांग करनी पड़ेगी, और इकोनॉमी कोई छीन ना ले जाए इसलिए मिलिट्री को स्ट्रांग करना पड़ेगा। As prosperity can not survive with weakness, prosperity can not survive with weakness, इसलिए मिलिट्री को स्ट्रांग करना पड़ेगा। मिलिट्री को स्ट्रांग कैसे कर सकते हैं भाई? Cooperation from the foreign countries, हम फॉरेन कंट्रीज से कॉपरेट कर सकते हैं, डिफेंस में सेल से उनसे एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ ला सकते हैं, जैसे कि रशिया से हमने लाया, ठीक है। हम स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग ले सकते हैं बाहर वालों से, रशिया से ले सकते हैं। हम घर में भी डेवलपमेंट कर सकते हैं, इंडिजिनस डेवलपमेंट, जैसे हमने तेजस का किया। मॉडर्नाइज कर सकते हैं अपनी आर्मी को, इनोवेशन ला सकते हैं उसमें, ठीक है। हमने थिएटर कमांड्स बनाए, यूनिफाइड थिएटर कमांड्स, तो ये सारी चीज करके हम अपने मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो ए पावर बढ़ा सकता है पॉलिटी को स्टेबल करके, इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करके और अपनी मिलिट्री को और स्ट्रॉन्ग करके, मॉडर्नाइज करके ए अपनी पावर बढ़ा सकता है। जब ये पावर बढ़ती है तब यहां पर जो इक्विलिब्रियम था वो इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होता है। So this creates disequilibrium in the system. तो ये वर्ल्ड एक सिस्टम था, उस सिस्टम में तीन कंट्रीज थी, वो इक्विलिब्रियम में थी, लेकिन ए ने अपनी पावर बढ़ा ली तो अब ये डिसइक्विलिब्रियम आ गया है, and this disturb the system and generates instability within the system. अब यहां पर इनस्टेबिलिटी आ गई है, तो आप क्या कर सकते हैं, अब बी और सी के पास दो रास्ते हैं, या तो बी और सी, बी और सी अपनी भी पावर उतनी ही बढ़ा लें जितना ए ने बढ़ाया है। इसमें टाइम लगेगा, क्यों? उनको पॉलिटिकल स्टेबल बनना पड़ेगा, इकोनॉमिकली स्ट्रांग बनना पड़ेगा और मिलिट्री को भी स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। तो बी और सी को अपनी पावर बढ़ानी पड़ेगी, तब फिर से ये इक्विलिब्रियम में आ जाएंगे। लेकिन दूसरा चीज क्या कर सकते हैं, बी और सी alliance साइन कर सकते हैं। अब मैं alliance क्या होता है ये नहीं बताऊंगा, सबसे पहली क्लास मैंने alliance के ऊपर ही ली थी, आप प्लेलिस्ट में जाओगे आईआर शॉर्ट्स में आपको सबसे पहली वीडियो मिलेगी alliance की। तो बी और सी alliance साइन कर सकते हैं, एकजुट हो सकते हैं, ताकि इनकी जो क्यूमुलेटिव पावर है वो ए के बराबर हो जाए, फिर से इक्विलिब्रियम आ जाए। इससे हम बोलते हैं BALANCE OF POWER। तो B and C can increase their power to generate stability और दे कैन फॉर्म alliance. जब alliance फॉर्म करते हैं तो क्या आता है कॉन्सेप्ट, BALANCE OF POWER। तो चाइना के राइजिंग एस्पिरेशन को रोकने के लिए हमने क्या बनाया, क्वाड। क्वाड में कौन था, यूएस, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ताकि हम क्वाड को स्टेबल, क्वाड बनाकर चाइना की जो ये हरकतें हैं उनको रोक सकें। BALANCE OF POWER। तो BALANCE OF POWER के कई एग्जांपल देखते होंगे वर्ल्ड में। अब आप एनालाइज कर सकते हो उसको। जब आप BALANCE OF POWER का कॉन्सेप्ट अब आप पढ़ोगे न्यूज़पेपर में, मैगजीन में आप ये चीज देखोगे, तब आपके पास ये चीज दिमाग में आना चाहिए कि BALANCE OF POWER कैसे हो रहा है।
ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको? मैंने आपको एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश की है कि वर्ल्ड एक सिस्टम है, ए बी सी कंट्रीज हैं, ये वो इक्विलिब्रियम में थी, लेकिन ए ने पावर बढ़ा ली अपनी, बाई पॉलिटिकली स्ट्रांग हो गया, स्टेबल हो गया, इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो गया, मिलिट्री ने मॉडर्नाइज कर ली, इनोवेट कर ली, ए की पावर बढ़ गई। या तो बी और सी उतनी ही पावर बढ़ा के फिर से इक्विलिब्रियम में आ जाते क्योंकि डिसइक्विलिब्रियम क्रिएट हो गया, या बी और सी ALLIANCE साइन करके BALANCE OF POWER कर सकते हैं, क्यूमुलेटिव एनर्जी लगाकर ए से बैलेंस कर सकते हैं। This is the concept of balance of power. तो ये कॉन्सेप्ट था BALANCE OF POWER का। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, नमस्ते, जय हिंद।